Hello my dear friends, good morning. Today we are going to discuss one more topic on our banking exam. LRS के उपर आज हम discussion करेंगे. Friends, क्या होता है कि आप अगर मानलों बहार पढ़ने जा रहे हैं या किसी और काम से बहार जा रहे हैं तो आप कितना पैसा साथ ले जा सकते हैं? कैसे देखो, बहार क्या होगा कि फॉरन एक्चेंज ही चलेगी? यहां जो रुपीज हैं वो बहार नहीं चलेगे. तो आपको क्या होता है कि अपनी फॉरन करणसी एक्चेंज करनी पड़ती है पहले. तो उसकी रिगार्डिंग यह टॉपिक है हमारा. यह आपका CIV में भी का वर्ड होता है, फॉरन एक्चेंज करके है. तो उसमें आप करनी होती है. तो आप कहां जाएंगे? एक टर्म इसमें आती, AD करके. आप उपने पड़ेंगे तो आपको पूरा क्लियर हो जाएगा. ADS करके लिखाता है या फिर AD होता है. इसका मतलब होता authorized dealers. डीलर्स कोन से होंगे? जैसी कि आप कुछ पैंक्स होते हैं, जिसमें कि आप foreign exchange इस तरह करके कि हमारा जो है, यहां पर हम आपको dollar देते हैं, ठीक है? तो पहली चीज रेस्रिक्शन के आए कि cash में कितना हम foreign exchange चेंज कर सकते हैं, तो that is 50,000 rupees ठीक है? अगर आप 50 जावा पे cash लेके जाओगे तो आपको चेंज करके दे लेगा foreign exchange cash में, ठीक है? उस चे लेखते हैं, leverized remittance scheme में क्या होगा? कि अगर आपने small value remittance करनी है, छोटी सी amount करनी है किसी काम के लिए, तो 25,000 rupees डॉलर तक भीज़ेगा, ठीक है? बाकि सब का जो भी, अगर आप option में कुछ भी दिखाई देता है, तो आपने सिर्फ 5,000 rupees डॉलर पे tick कर देना है, एक साल के जैसे कि आप private visit के लिए जा रहे हैं, तो 25,000 rupees डॉलर, कोई student है, बाहर बढ़ने जा रहा है, 25,000 rupees डॉलर, ठीक है? और भी कोई काम है, तो उसके लिए 25,000 rupees डॉलर, जैसे कि आपने कोई donation दे रही है, 25,000 rupees डॉलर, ठीक है? immigration है, आप अपना समान समूं चक्के और सदा-सदा जा रहे हैं, तो 25,000 rupees डॉलर है, और है, जैसे कि आप business trip के लिए जा रहे हैं, तो 25,000 rupees डॉलर है, student study करने के लिए जा रहा है, किसी को आपने gift देना है, अगर मालो आपको कोई नौकरी मिलती है, तो आप 25,000 rupees डॉलर तक ले जा सकते हैं, अब हम पढ़ेंगे exception, exception सिर्फ दो exception है, यह याद रखना है, जैसे कि small value remittance है, तो 25,000 rupees डॉलर होगी, question में confuse करने के लिए यह term जरूर डा देते हैं, small value remittance, और आगे लिख देते हैं, ठाई डॉलर और कई बार हम यह होता है, जीलो नहीं देख पाते हैं, या फिर वो ऐसे लिख देते हैं, जैसे यह निखा ह याद रखने है, बाकी और कुछ भी आए, जैसे गिफ्ट के लिए बोले कुछ बोले, तो 25,000 की यह जरूर पर टिक कर देना है, तो वो लोग क्या रखते हैं, यहाँ पर लिख देंगे,